हमारे घर के गार्डन में लगाए थे केले का पेड जिसमें केला पक चुका था तो हमने जल्दी जल्दी से उतार लिया है ये पेड का पका हुआ केला है और भी बहुत सारा था तो हमने बाठ दिया तो चलिए दिखाते हैं हमारे केले का पेड ये देखिए और एक पेड में क ला चुका है और यह रहा आम का पेड़ जो इस बार आम बहुत ही कम हुआ था इसके लेके पेड़ में जो है अभी तक किलाया नहीं है तो अपने बाग में जो सबजी लगाते हैं फल लगाते हैं तो अगर उसमें सबजी फल आ जाये तो कितने खुशी मिलती हैं वो तो आप स लेंगे यह देखिए इसमें भी पके हुए दीख रहे हैं तो हम तोड लेते हैं इसको मेरा हाथ नहीं पौस रहा है टो मेरे बच्हे तोड़ दे रहे थे देखिए पके पके से है यह हमने तोड़ लीaben यह खाने लायक हो गया ज्याद berm। अच्छे नहीं मक्का तो मक्के में भी देखे मक्का चुका है तो अब आगे जाके और भी आएगा तो जादा ही आगे अनार आएगा मैता है बहुत नोड़े घुटे है बहुत कहूं एक चाहिए नोड़ेगा तो तो बहुत सारे फल और सबजिया लगे हुए हैं तो अभी फिलाल आपको दिखाते हैं हमने मिर्च का पेड़ लगाया हुआ है ये देखे मिर्च के पेड़ में मिर्च आ चुका है इस से पहले थोड़ा सा कीड़ा लग चुका था तो दबाई डालने के बाद जो है ये चा रहा है इसमें आने वाली है और भी ज़्यादा आएगा कुछ दिनों में अभी तो मिर्च बहुत महंगे है फिलाल खरीक के खाना पड़ रहा है तो पेड़ सही हो गया तो फूल अच्छा आएगा और मिर्च भी अच्छे होंगे तो ये देखे बड़े-बड़े से नी या लग रहा है तो आप भी घरों में पेड़ लगाईए बाता बरन को सच बनाईए और वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर बताईए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए चैनल पे नए हैं तो सस्क्राइब कीजिए ऐसे ही रोज के वीडियो पाने के लिए और देखते रही है सुचित्रा की रसोई तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई